जय गौ माता, जय गोपाल। Kamdhenu Gaushala के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आज हमारे पास डाबा वाली एक जगह पड़ती है, पंजाब का बिल्कुल बॉर्डर है, जहां पर राजस्थान, हरियाणा और पंजाब तीनों का वहां पर मिलान होता है, वहां तीनों इकट्ठे होते हैं ये स्टेट्स। उसके पास ही एक गांव है जिसका नाम है लखुआना, और वहां से आज हमारे पास चैना राम जी आए हुए हैं। चैना राम जी के पिता का नाम धुमकल राम है और ये काफ़ी सालों से गाय रखते हैं, राठी साहीवाल नस्ल की गाय रखते हैं। तो मुझे याद है आज से पाँच छः साल पहले हम इनके पास एक गाय लेने के लिए गए थे, तो इन्होंने हमें वो गाय दी थी और उस समय भी हमने इनको प्रेरित किया था कि अच्छे नस्ल के नंदियों पर ध्यान दिया जाए। आज बड़ी खुशी हो रही है मुझे ये देखकर कि ये आज हमसे नंदी लेने आए हैं। ये एक दो साल पहले एक नंदी पहले भी लेकर गए थे और आज ये फिर एक नंदी लेने के लिए आए हैं। आइए इनसे बात करते हैं। चैना राम जी, कैसे हैं आप?
बढ़िया सर, बढ़िया एकदम।
तो आज आप यहाँ पर क्या करने आए हैं?
बुल लेने के लिए, नस्ल सुधार के लिए, बुल लेने के लिए आए हैं।
तो आपके पास कितनी गाय हैं?
हमारे पास में 120 गाय है।
120 गाय। तो कितने सालों से आप इस पे काम कर रहे हैं?
हमारे दादों परदादों से कर रहे हैं।
दादों परदादों से,
हाँ, दादों परदादों से, पीढ़ियों से काम कर रहे हैं,
पीढ़ियों से काम कर रहे हैं। इनकी दिनचर्या जो है और इनका जो कमाई का साधन ही गाय का दूध है। तो आप इतनी दूर यहाँ Kamdhenu Gaushala में नंदी लेने आए हैं और कहीं पर क्यों नहीं गए?
और कहीं हमारे को सुंदरता में अच्छा नहीं लगता है। यहाँ सुंदरता में और ब्रीड में आपने इतना ध्यान दिया तो सब चीज़ में ये हो रहा है कि चिमनानंद जी से ले आए हैं बुल वहाँ Kamdhenu Gaushala से। जब पहले लेकर गए एक बछड़ा, उसका रिजल्ट अच्छा निकला, फिर मैं उसकी बच्ची हो गई अभी, तो मैंने ये सोचा कि वहाँ से ले आए अभी उसका बच्चा कोई बढ़िया देख के ना, आज एक नंदी लिया है यहाँ से।
तो आज आप कितने नंदी लेके जा रहे हैं?
दो नंदी लेकर जा रहे हैं।
दो नंदी लेके जा रहे हैं।
हाँ, दो नंदी लेकर जा रहे हैं नस्ल सुधार के लिए। एक मेरे दोस्त का है, एक मेरा।
देखिए, ये एक अपने आप में बहुत अच्छी शुरुआत हो रही है और बहुत से ऐसे गौपालक हैं भारत के अंदर जो ऑलरेडी नस्ल सुधार पे काम कर रहे हैं, लेकिन चैना राम जी ने एक मिसाल पैदा की है। सो सभी गौपालकों को, सभी गौशालाओं के प्रतिनिधियों को और सभी जो गाय से जुड़े हुए लोग हैं, मैं उनको प्रेरित करता हूं कि नंदी पर ध्यान दीजिए। गाय पर तो देना ही है, लेकिन कुछ साल नंदी पर ध्यान दीजिए, देखिए कैसी गाय पैदा होंगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद चैना राम जी यहाँ आने के लिए। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो आपको कैसी लगी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको ये नस्ल सुधार वाली मुहिम कैसी लग रही है। क्या आपने नस्ल सुधार शुरू कर दिया है? हमें ज़रूर बताइएगा। जय गौ माता, जय गोपाल।